Hello everyone, welcome to Reliqus. I am Raju Kumar, SEO expert. आज का हमारा मॉड्यूल ऑफ पेज है। हम इसमें सीखेंगे classified ads. तो classified ads एक्चुअली में होते क्या हैं? अगर आपने कभी न्यूज़पेपर देखा होगा तो न्यूज़पेपर में इस टाइप का एक सेक्शन आता है जहाँ पे अलग अलग टाइप के सर्विसेज, प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइज़ किया जाता है, उनके बारे में बताया जाता है, या फिर जॉब के बारे में कुछ पोस्टिंग होती है, तो इसी को हम कहते हैं classified ads. अब ये दो टाइप के होते हैं। ये तो ट्रेडिशनल मेथड हो गया कि हमने प्रिंट करके करवा दिया। दूसरा होता है हम ऑनलाइन वेबसाइटों पे जाते हैं, जैसे कि एक वेबसाइट है एड पोस्ट डॉट कॉम, हमें ऐसी वेबसाइट पे गए, यहाँ पे अपना ऐड अपना ऐड क्रिएट करा और यहाँ पे पब्लिश कर दिया। अब इसमें हम अपने सर्विसेज के बारे में, प्रोडक्ट्स के बारे में बताते हैं, तो जिससे क्या होता है <clears throat> यूज़र का इंगेजमेंट बढ़ता है। अगर यूज़र, जो भी यूज़र क्वेरी सर्च करके वो गूगल पे आता है तो उसे हमारा ऐड दिख सकता है और वो हमारे उस ऐड के थ्रू हमारी वेबसाइट पे आ सकता है। जैसे कि example India Mart, India Mart actually में है क्या, फिर ओ एल एक्स हो गया, ये सब एक टाइप का classified ads या फिर हम कहें तो लोकल डायरेक्टरी है जहाँ पे हम अपने एड्स को या सर्विसेज को लिस्ट करते हैं जाके। तो आज हम यही सीखेंगे हम इसको कैसे कर सकते हैं। तो कुछ चीज़ों को आपका ध्यान में रखना है कि आपकी आप जिस सर्विस के लिए भी लिस्ट कर रहे हैं, जिस क्लाइंट के लिए भी लिस्ट कर रहे हैं, उसकी लोकेशन क्या है। अगर वो यूएस का है तो आपको ऐसी डायरेक्टरी में ही, ऐसी ही जगह, ऐसी वेबसाइट पे ही पोस्ट करना है जो कि पर्टिकुलर यूएस की ही हो, वहाँ पे ट्रैफिक यूएस का ही आए। अगर आप ऐसी कंट्री में कर रहे हैं जिसकी लोकेशन कुछ और है तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वहाँ के लोग उस सर्विसेज को एफोर्ड या फिर हम कहें तो अगर सर्विसेज को ले दें, उनको देने का कोई फ़ायदा नहीं है उन लोगों को सर्विसेज का। तो इन चीज़ों का ध्यान में रखना है। और क्या चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स है, जैसे कि वेबसाइट आपको पता होनी चाहिए, वेबसाइट का नाम क्या है, उसकी लोकेशन, उसके सर्विसेज की डिस्क्रिप्शन, वो किस किस टाइप के सर्विसेज देते हैं, उनके सर्विसेज की टाइमिंग, और अगर प्राइसेस जो भी उनके रेट है सर्विसेज के, प्रोडक्ट्स के, अगर ये आपको पता है तो आप इसका एक लिस्ट बना लें, चेक लिस्ट बना लें, ताकि आपको बार बार ढूंढने की ज़रूरत ना पड़े, और फिर हम इन्हें पब्लिश कर सकते हैं ऐड के थ्रू। तो हम इस वेबसाइट पे आते हैं। यहाँ पे अगर आपने पहले अकाउंट नहीं किया है तो अगर हम किसी भी वेबसाइट पे जाते हैं और वहाँ पे सबसे पहले आपको यही चेक करना है कि इस वेबसाइट पे आपका ऐड पहले से पब्लिश्ड है या नहीं है। अगर नहीं है तभी आपको ऐड क्रिएट करना है, वरना ऐड क्रिएट नहीं करना है, क्योंकि वो डुप्लीकेट हो जाएगा। हाँ, अगर आपने ऐड क्रिएट करा है पहले किसी और सर्विसेज के लिए करा है, आप किसी और के लिए करना चाहते हैं तो फिर आप कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम साइन अप करेंगे। साइन अप करने के बाद रजिस्टर का पोर्टल आता है इस टाइप से कुछ।
तो यहाँ पे I am not a robot ये चेक पोस्ट है जिसके थ्रू हम बताएंगे गूगल को कि हाँ हम बोट नहीं है। अब यहाँ पे कुछ डिटेल्स फिलअप करने को आती है, तो ये डिटेल्स आप जो भी शीट आपने मेंटेन करी है वहाँ पे, जैसे मैंने पहले बताया था, ये हर एक चीज़ के लिए शीट को मेंटेन करके रखना है आपको। यहाँ आपने ईमेल, हमने ईमेल डाल दिया, ईमेल सही रख, आपको करेक्ट रखना है क्योंकि इसी ईमेल पे वेरिफिकेशन कोड जाने वाला है। यहाँ पे हमने पासवर्ड डाला जो आपने क्रिएट करा है, कंफर्म। यहाँ पे हमने उस वेबसाइट का नाम डाल दिया। फिर यहाँ पे यूज़र नेम मांगेगा, यूज़र नेम हमने पहले से ही क्रिएट कर रखा है तो हम यूज़र नेम भी वही डालेंगे। यहाँ पे हमारी लोकेशन क्या है, हमारी लोकेशन यूनाइटेड स्टेट है। प्रोविंस क्या है हमारा, अब ये आपको वेबसाइट से पता चल जाएगा कि कैलिफोर्निया है। तो इसी टाइप से आप किसी अगर किसी और वेबसाइट के लिए कर रहे हैं तो उसकी लोकेशन आप नोट करके रख सकते हैं। अब यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट क्या है, तो हम यहाँ पे टोरेंस डाल सकते हैं। सिटी ऑप्शनल है, यहाँ पे हमने कर दिया क्रिएट अकाउंट। अब ये हमारा अकाउंट क्रिएट हो गया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट क्रिएट करने के बाद before you can log in you need to confirm your email address by email we just send to you. अब जैसे कि मैंने बताया था, आप जिस ईमेल का भी यूज़ करेंगे उस पर वेरिफिकेशन लिंक ज़रूर जाएगा। तो हम उस लिंक पे आते हैं। यहाँ पे देखिए एक्टिवेट योर अकाउंट का आ रहा है, यहाँ पे लिंक आई हुई है, हम इस पर क्लिक करेंगे, यह हमें दोबारा उस वेबसाइट पे ले जाएगा। तो इसलिए ईमेल जो भी डिटेल्स है वो आपकी करेक्ट होना चाहिए। अब ये एक्टिवेशन कोड दिया हुआ है, हम यहाँ पे एक्टिवेट पे क्लिक कर देंगे। अब क्लिक करने के बाद हमारा अकाउंट क्रिएट हो गया। अब हम यहाँ पे साइन इन कर सकते हैं। अब हमने साइन इन करा, यहाँ आप पहले से सेव करके रख सकते हैं या फिर जाके लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा ये प्रोफाइल है, हमने प्रोफाइल अगर यहाँ पे एडिट हो रहा है तो आप यहाँ पे प्रोफाइल को अच्छे से सेटअप कर लें, क्योंकि कहा जाता है कि first impression is the last impression. तो जो भी आपकी प्रोफाइल है किसी भी वेबसाइट पे वो हमेशा प्रॉपर सेटअप होनी चाहिए, वहाँ पे कोई भी डिटेल्स मिस नहीं होनी चाहिए। आपके लोगो प्रॉपर होना चाहिए ताकि लोग उसे देख के आइडेंटिफाई कर सके, डिटेल्स, फ़ोन नंबर, एड्रेसेस, हर एक पर्टिकुलर चीज़। यहाँ पे अपलोड फील हो गया है क्योंकि ये please upload in JPEG file, अच्छा ये किसी और इसका डायमेंशन फाइल का कुछ और है तो हम इसको चेंज कर लेते हैं जेपीजी में ही। तो ये हमारी इमेज अपलोड हो गई है। आप इसे यहाँ पे रिसाइज कर सकते हैं, क्रॉप कर लिया हमने। अभी हमारा ठीक है, हमारा इमेज सक्सेसफुली अपलोडेड हो गया। अब यहाँ पे हम व्यू माय प्रोफाइल पे जाएंगे, यहाँ पे हम चेक करेंगे एक बार। ये देखिए हमारा प्रोफाइल भी सेटअप हो गया अच्छे से, और भी जो भी इम्पोर्टेंट डिटेल्स है आप वो यहाँ पे फिल कर सकते हैं। फिल करने के बाद हम यहाँ पे पोस्ट ऐड पे जाएंगे, जो हमारा मेन एम था क्रिएट करना। हमारी लोकेशन क्या है, यूनाइटेड स्टेट। अब यहाँ पे कुछ कैटेगरीज आई हैं, हम किस कैटेगरीज में अपने ऐड को क्रिएट करना चाहते हैं। तो हमारा बिजनेस प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज है, या फिर consumer, arts, books, furniture, sports, इन सब के अंडर में आपका आता है। तो हम यहाँ पे बिजनेसेस, प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज में जाएंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद तो इस पैनल पे हम आ गए हैं। यहाँ से कैटेगरीज, कैटेगरीज हमने मार्केटिंग सेल्स चूज़ करी है। यहाँ पे और भी कैटेगरीज है जो आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे कैप्शन ऑफर्ड, आप सर्विसेज दे रहे हैं, चाहते हैं या फिर कुछ और। फिर यहाँ हमने कैप्शन रख दिया, अपने सर्विसेज के बारे में बता दिया, एड्स के बारे में। फिर यहाँ डिस्क्रिप्शन, फिर यहाँ पे आप क्या बेस्ट ऑफर्स प्रोवाइड कर रहे हैं या बाय नाउ ऑप्शन प्रोवाइड कर रहे हैं, फ्री है, कोई फर्म है, या फिर ऐसे कोई डिटेल्स जो आप फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पे किस करेंसी में आप, आपकी जो सर्विसेज का अमाउंट है वो किस सर्विसेज में पे करवाना चाहते हैं, तो यूएसडी। आप क्या है, एजेंट है या ओनर है, ओनर। तो अब ये हमारा बेसिक डिटेल्स फिलअप हो गई है। अब यहाँ पे ये कुछ सेक्शन और देता है, जैसे full post, quick post and multi post. Multi post में काफ़ी सारे पोस्ट, फुल पोस्ट में आप फुल डिटेल्स में जा सकते हैं। तो हमने यहाँ पे क्विक पोस्ट कराया आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो अब यहाँ पे हम प्रीव्यू ऐड करते हैं ये डिटेल्स फिलअप करने के बाद, तो कुछ हमारा एड्स इस टाइप का दिखेगा। तो ये हमारा एड्स हो गया। अब हम यहाँ अगर ये हमारा सही है तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे पोस्ट ऐड पे क्लिक कर देंगे सारी डिटेल्स एक बार वेरीफाई करने के बाद। अब यहाँ पे upload a photo to your ad, अब ये कुछ फोटोज़ मांग रहा है अपलोड करने के लिए। अब हम फोटोज़ को अपलोड कर देंगे जो भी रेलिवेंट आपके पास है सर्विसेज के या प्रोडक्ट्स की। तो, तो यहाँ पे हम कुछ फोटोज़ अपलोड कर देते हैं अपनी सर्विसेज की। यहाँ पे अपलोड फाइल, तो यहाँ पे अपलोड्स हो गए। यहाँ पे आप देख सकते हैं your photo has been uploaded to uploaded to your ad, you may now continue. अब यहाँ पे अगर और भी फोटोज़ हैं तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे और फोटोज़ ऐड करके कर लेते हैं थोड़े से, जो भी और हमारे सर्विसेज है उससे रिलेटेड। अपलोड फाइल, अभी ये भी हमारा अपलोड हो चुका है। अब इसके बाद if you are done with your posting you may view your ad, bookmark your ad और view your updated my post. अब हम तो हम यहाँ पे व्यू पे क्लिक करते हैं। अब व्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारा ऐड पब्लिश हो चुका है। यह हमारे सर्विसेज के बारे में बता रहा है, marketing offer, ad number, description, हम यहाँ पे ओनर हैं। तो इस तरह से हमारा जो ऐड है वो पब्लिश हो चुका है। तो आई होप आपको समझ आया हो कि हम कैसे ऐड को पब्लिश कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारा प्रॉपर ऐड क्रिएट हो चुका है। तो इसी टाइप से आपको वेबसाइट सर्च करनी है गूगल से, जो भी आपकी सर्विसेज से रेलिवेंट है। आपको ध्यान में रखना है आपकी जहाँ भी सर्विस लोकेशन है उसी से रिलेटेड वेबसाइट आपको फाइंड करनी है और वहाँ पे पोस्ट करना है। तो प्रॉपर डिटेल्स, हेडिंग, फोटोज़, अगर फोटोज़ इन्फॉर्मेशनल है तो वो बेस्ट है। कैटेगरी सेलेक्ट करनी है आपको, डिस्क्रिप्शन डालना है। अब वेबसाइट में अगर पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है तो जैसे हमने चेक करा था, हमने देखा था, वैसे आपको सेलेक्ट करना है। अगर सर्विसेज अमाउंट डालने का भी ऑप्शन आ रहा है तो आप वो भी प्रॉपर डाल सकते हैं। तो इस तरह से हमने ऐड क्रिएट करा। आई होप आपको समझ आया हो। अगर कोई फिर भी डाउट्स है तो अपने प्रोजेक्ट मैनेजर से कांटेक्ट करें, उनसे अपने डाउट्स क्लियर करें। अब ये जो backlinks जनरेट हो गई है, हम इसको कॉपी करके अपनी बैकलिंक की शीट पे मेंशन कर देंगे ताकि ये एज अ प्रूफ रहे हमारे पास। तो thank you guys, I hope आपको ये वीडियो सही लगे।